पेपर बिलिंग की झंझट से पाएं छुटकारा। My BillBook app से जीएसटी बिल बनाएं और शेयर करें, स्टॉक मैनेज करें और पार्टी से लेन देन का पूरा हिसाब भी रखें। आज ही डाउनलोड करें my BillBook app play store से बिल्कुल फ्री में।
नमस्कार देवियों और सज्जनों, मैं आपकी कप्तान बोल रही हूँ। मेरा नाम जोया अग्रवाल है। मेरे साथ आज विमान कक्ष में विमान महिला चालिकाएं हैं, कप्तान तन्मय पापागिरी, कप्तान आकांक्षा सोनावने एवं कप्तान शिवानी मनहास। हम सबकी तरफ से आपका इस उड़ान AI 176 san francisco America की सिलिकॉन वैली से bengaluru, जो कि भारत की सिलिकॉन वैली है, जाने वाली सेवा में हार्दिक स्वागत है। हम आज उत्तरी ध्रुव पे उड़ान भर के दुनिया के एक छोर से दूसरे छोर तक जाएंगे। आप सबकी जानकारी के लिए, जिस जहाज में आप यात्रा कर रहे हैं यह बोइंग 777-200 LR श्रेणी का विमान है, जो कि हमारे 248 प्रतिष्ठित यात्रियों को विश्व के किसी भी एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचाने की क्षमता रखता है। इसमें विश्व के शक्तिशाली इंजन लगे हुए हैं, जिसमें सिर्फ एक इंजन 110,000 पाउंड ऊर्जा उत्पन्न करने की क्षमता रखता है। आप में से जो यात्री और उड़ान संबंधी जानकारी चाहते हैं वो इन फ्लाइट एंटरटेनमेंट में पा सकते हैं। मुझे पूरी आशा है आप सबकी उड़ान आनंदमय रहेगी। air india, जो कि स्टार अलायंस का सदस्य है, से यात्रा करने के लिए हम आपके आभारी हैं और मैं आशा करती हूँ आप हमारे साथ जल्द दोबारा यात्रा करेंगे। नमस्कार, जय हिंद।
तस्वीरों में दिख रही ये महिला air india की पायलट है, जिनकी टीम एक नया कीर्तिमान रचने जा रही है। इनका नाम जोया अग्रवाल है, जो उस महिलाओं की टीम को लीड कर रही हैं जो दुनिया के सबसे लंबे मार्ग से उत्तरी ध्रुव के ऊपर से उड़ान भरने वाली देश की पहली टीम बनने वाली है। air india की ये टीम san francisco से उड़ान भरेगी और करीब 16,000 किलोमीटर का सफर तय करने के बाद 9 जनवरी को bengaluru पहुंचेगी। air india ने इस काम के लिए जो टीम बनाई है उसमें केवल महिलाएं ही हैं। कैप्टन जोया अग्रवाल उस उड़ान की कमांडिंग अधिकारी होंगी। कैप्टन अग्रवाल और उनकी टीम की साथी 9 जनवरी को इतिहास रचने के लिए उत्साहित हैं। उत्तरी ध्रुव के ऊपर से सबसे लंबी उड़ान भरने का कार्य पूरा होते ही कैप्टन अग्रवाल के रिकॉर्ड की लिस्ट में एक और उपलब्धि जुड़ जाएगी। साल 2013 में उन्होंने बोइंग 777 विमान उड़ाया था और ये विमान उड़ाने वाली वो सबसे युवा महिला पायलट बन गई। इस अभियान के पूरा होते ही कैप्टन अग्रवाल air india की पहली महिला कमांडर बन जाएंगी जिसने उत्तरी ध्रुव के ऊपर से उड़ान को अंजाम दिया होगा। एक्सपर्ट्स के मुताबिक उत्तरी ध्रुव के ऊपर से उड़ान भरना काफी जटिल काम है और इसके लिए कौशल और अनुभव की बहुत जरूरत होती है। हालांकि पहले भी air india के पायलट ये काम करते रहे हैं, लेकिन पहली बार ये काम कोई महिला पायलट करेगी।